Hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel Khantrickster. आज के इस क्लास में हम सीखेंगे कि जो नंबर्स रिपीट होते हैं उनको शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में हम कैसे ऐड करें। तो देखिए, ऐसे क्वेश्चन आपने एग्जाम में देखे होंगे, two plus double two then triple two then four times then five times, इस तरीके से ये नंबर्स रिपीट होते हैं। और आप किस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं? जनरल मेथड से, और वहां पर आपका टाइम ज़्यादा कंज्यूम होता है। जैसे आप ऐसे सॉल्व करते हैं, इसको लिखने में सबसे ज़्यादा वेस्ट करेंगे टाइम, राइट। ये एट हो गया, ये सिक्स, ये फोर, ये then two, two four six eight इसका आंसर आएगा। लेकिन इसका शॉर्टकट तरीका जो है वो क्या है, कितने टाइम्स, हाईएस्ट टाइम्स कितना है, टू फोर टाइम्स। तो आप वन टू थ्री फोर लिख लीजिए और इसी नंबर से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए जो रिपीट हो रहा है। Two four eight, two three six, two two four, two one two. और ये आप अपने माइंड में भी कर सकते हैं without pen and paper. Pen और पेपर का जितना कम इस्तेमाल करेंगे उतनी ही जल्दी आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। देखिए इसी तरीके से एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। Four one two three four five, highest times कितना है, फाइव टाइम्स, तो वन टू थ्री फोर फाइव लिख लिया और फोर को मल्टीप्लाई कर दीजिए। Four five twenty, then two four sixteen, seventeen eighteen, then four three twelve thirteen, four two eight nine, four one four, तो फोर नाइन थ्री एट जीरो इसका आंसर। तब क्या होगा? सो, ये तो था हमारा टाइप नंबर वन विदाउट डेसिमल। अब टाइप नंबर टू करेंगे जिसमें डेसिमल लग जाए और डेसिमल के बाद नंबर रिपीट हो रहे हो, देन उसको ऐड हम कैसे करते हैं शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में। तो चलिए देखते हैं। तो टाइप नंबर टू पर चलते हैं। देखिए अब डेसिमल नंबर हमें मिल गए और डेसिमल से पहले और बाद में नंबर्स रिपीट हो रहे हैं, तो इनको कैसे अप्रोच करना है। देखिए यहाँ पर मैं डेसिमल लगा लेता हूँ और हाईएस्ट टाइम्स फाइव कितनी बार आ रहा है, फाइव थ्री टाइम्स, तो वन टू थ्री आपने यहाँ लिख लिया, राइट। अब यहां पर डेसिमल के बाद फाइव थ्री टाइम्स है, यहां पर क्या करना है आपको रिवर्स काउंटिंग करनी है, three two and one, right. अब इसी नंबर को दोनों को किससे मल्टीप्लाई कर देना है, फाइव से, जो रिपीट हो रहा है दोनों साइड। अब ये five three fifteen, five two ten eleven, five one five, six one five हो गया और इसको मल्टीप्लाई किया तो five one five, five zero ten, zero one, five three fifteen, sixteen. अब इसका आंसर कैसे निकलेगा, देखिए five zero six, five zero six और ये चला जाएगा कैरी में, फाइव के साथ ऐड होके ये बन जाएगा सिक्स, यहाँ डेसिमल आ गया and one six. So answer क्या हो जाएगा, six one six six zero five, right. अब इसी ट्रिक से आपको इसको सॉल्व करना है। दिस इज योर होमवर्क. और आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video.